अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है abiotic components. Abiotic components means non living components, यानी एबायोटिक कंपोनेंट्स कौन से कंपोनेंट हैं? नॉन लिविंग कंपोनेंट्स, यानी बेजान जो कंपोनेंट्स हैं उनको एबायोटिक कंपोनेंट्स कहते हैं। इसमें क्या क्या आ जाता है? Light, temperature, soil, air and water और abiotic component components in an environment. इसमें है लाइट यानी रोशनी, टेम्परेचर, सॉइल जो मट्टी है, एयर हवा और वाटर पानी, ये सब कौन से कंपोनेंट हैं? एबायोटिक कंपोनेंट्स इन्वायरमेंट में यानी माहौल में। तो सबसे पहला लाइट है। Light is very important abiotic factor of the environment, यानी लाइट जो है ये बहुत ही अहम एबायोटिक फैक्टर है इन्वायरमेंट का। The ultimate source of light energy is the sun. जो एक अल्टीमेट सोर्स है लाइट एनर्जी का वो क्या है? सूरज। Plants need sunlight for photosynthesis. जो पौधे हैं इन्हें फोटोसिंथेसिस के अमल के लिए भी लाइट की ज़रूरत होती है, सनलाइट यानी सूरज की रोशनी की। On all animals use the food prepared by plants, यानी तमाम जो एनिमल्स हैं कौन सी खुराक खाते हैं? जो कि पौधे तैयार करते हैं। तमाम जानवर जो हैं वो पौधे ही खाते हैं। Most animals including humans human being need sunlight for most of their activities. और बहुत से जानवर ऐसे हैं जिन्हें अपनी रोज़मर्रा की सरगर्मियाँ सर अंजाम देने के लिए सनलाइट यानी सूरज की रोशनी की ज़रूरत होती है और उनमें इंसान भी आ जाते हैं। नेक्स्ट है temperature. The heat of the sun greatly influence the temperature of a place, यानी जो सूरज की सूरज से जो हमें टेम्परेचर मिलता है वो बहुत अच्छे तरीके से ज़मीन को मेंटेन करता है, यानी हीट जैसा मौसम हो वैसा ही टेम्परेचर होता है। सर्दियों में बहुत ज़्यादा सर्दी, गर्मियों में गर्म होगा मौसम। Some places on the earth like deserts are too hot and others like glaciers are too cold for animals and plants to survive. अब देखें कि ज़मीन पे some places on the earth हर जगह पे टेम्परेचर एक जैसा नहीं है। जैसे कि आप पाकिस्तान में ही देखें, कुछ इलाके बहुत ठंडे हैं और कुछ में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। अगर आप डेजर्ट्स यानी ये सहरा देखें तो ये बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं, लेकिन जहाँ पे ग्लेशियर्स हैं वहाँ पे इंतहाई ठंडक है और वो जानवरों और पौधों के लिए सूटेबल नहीं है। और जहाँ पे इंतहाई गर्मी है वो भी जानवरों और पौधों के लिए सूटेबल नहीं है, यानी इनको नॉर्मल माहौल चाहिए।
There is a great difference of temperature between day and night of a desert. जो सहरा हैं, डेजर्ट कहते हैं सहरा को, जो सहरा हैं इन इनका जो दिन और रात का टेम्परेचर है इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क है। The days are hot and nights are cold, यानी इनकी जो दिन है वो बहुत ज़्यादा गर्म और रात को ठंडक होती है। Most organisms are active at temperatures between zero degree and forty five degree centigrade. जो बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स हैं, मोस्टली जो हैं, यानी ज़्यादातर ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो ज़ीरो डिग्री से लेके तो फोर्टी फाइव डिग्री तक सर्वाइव कर सकते हैं, यानी एक्टिव रह पाते हैं। Temperature affects the activity activities of plants and animals. जो टेम्परेचर है ये पौधों और जानवरों की सरगर्मियों पे बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए हम इतना ही पढ़ते हैं। आगे से कल है एयर, सॉइल और इसका वाटर रह गया, ये कल हम करेंगे। अब आप लोग जो है वो इसकी एक्सरसाइज पे आएँ। इसकी एक्सरसाइज में देखें question number two, explain the abiotic factors of the environment. तो इसका आंसर आप लोगों को मिलेगा जो टॉपिक हमने आज पढ़ा है यहाँ पे। ये है एबायोटिक कंपोनेंट्स ऑफ एनवायरनमेंट। यहाँ से लेके तो आप लोगों ने ये वाला पैराग्राफ करना है, फिर इसमें लाइट है, यानी ये क्वेश्चन नंबर टू का आंसर यहाँ से लेके तो आज के लिए आप लोग याद करेंगे यहाँ तक, एक्टिविटीज़ तक। लेकिन ये क्वेश्चन काफ़ी लंबा है, हम मैं आपको दो तीन दिनों में ये याद करवाऊंगी। आज के लिए आप लोगों ने सिर्फ लाइट वाला टॉपिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स ये दो याद करने हैं।